भारत की आत्मा और हृदय गाँव में बसते हैं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि भारत की लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या गाँव में रहती है। लेकिन पिछले कुछ दशकों से भारतीय गाँव की स्थिति में आमूल परिवर्तन रूपांतरण दृष्टिगत होता है। यह रूपांतरण अपने में कुछ गुणों और अवगुणों को लिए हुए है। इस तीव्र गति से परिवर्तन का मुख्य श्रेय आधुनिक तकनीक को जाता है। भारत में आधुनिक तकनीक विभिन्न विकास के क्षेत्रों जैसे विज्ञान, उद्योग, कृषि में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। भारतीय गाँव के जीवन तंत्र में आधुनिक तकनीकी विकास का गहरा प्रभाव दृष्टिगत होता है। कृषि भारतीय गाँव की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है। आधुनिक तकनीक की सहायता से कृषि के तरीकों में क्रांतिकारी परिवर्तन आ गया है। किसानों ने इनकी उपयोगिता को समझकर परंपरा से चले आ रहे यंत्रों को छोड़ नए कृषि यंत्रों और उत्पादन प्रणालियों का प्रयोग आरंभ कर दिया है। ट्रैक्टर आदि आधुनिक यंत्रों के उपयोग से कृषि कला में सुधार आया है और उसे व्यापारिक स्तर प्राप्त हुआ है। इससे औसत भारतीय किसान के जीवन स्तर में उन्नति हुई है। कृषि में यंत्रों के प्रवेश से किसानों के शारीरिक श्रम का भार कम हो गया तथा अतिरिक्त आय प्राप्ति के लिए उसने कृषि से संबंधित अन्य पेशों जैसे पशुपालन, मुर्गी पालन आदि की ओर अपना ध्यान केंद्रित करना प्रारंभ कर दिया। विस्तृत कृषि, गहन कृषि, मिश्रित कृषि, स्थानांतरित कृषि और हरित क्रांति के कारण विश्व में भारतीय किसानों की छवि सम्मानीय बन गई है। पहले बीजों और फ़सल का रोपण, कटाई आदि के लिए भारतीय किसानों को भारी श्रम करना पड़ता था। वह पूर्णतः वर्षा पर निर्भर था। आधुनिक तकनीकों की खोज के कारण कृत्रिम सिंचाई के कई साधन जैसे ट्यूबवेल, नहर, बांधों आदि से किसानों की दयनीय दशा में भारी सुधार आया है। उन्नत किस्म के बीज और खाद आधुनिक तकनीक के अन्य अच्छे परिणाम हैं। इसी कारण आज भारत खाद्यान्न के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन गया है। यहाँ तक कि अब वह अन्य देशों को खाद्यान्न का निर्यात भी करता है। अच्छे किस्म के बीजों और खाद के प्रयोग का फ़सलों पर पर्याप्त प्रभाव पड़ता है। इसलिए सरकार गरीब किसानों को इन्हें आसान दरों पर उपलब्ध कराने की ओर सराहनीय प्रयास कर रही है। कुछ दशक पहले तक गाँव में बिजली की व्यवस्था नहीं थी, लेकिन आधुनिक आविष्कारों से कम खर्चीली विद्युत व्यवस्था से कई गाँव में बिजली की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। आज कुछ गाँव में तो टेलीविज़न संचार केंद्रों की स्थापना भी हो गई है। गाँव में संचार सेवाएँ भी पहुँच गई हैं। अच्छी सड़कों और रेल मार्गों के निर्माण से गाँव नगरों एवं शहरों के करीब आ गए हैं। प्राचीन काल में किसान के पास परिवहन का एकमात्र साधन बैलगाड़ी थी, लेकिन आज प्रत्येक गाँव में ट्रक, बस, गाड़ी आदि नज़र आते हैं। डाक एवं तार प्रणाली ने गाँव को नवीन रूप प्रदान किया है, लेकिन गाँव गाँव और जीवन में आधुनिक तकनीक के कुछ बुरे प्रभाव भी पड़े हैं। आधुनिक तकनीक से मशीन पर आधारित जीविकाओं में बढ़ोतरी हुई है। आकर्षक वेतन और अन्य सुविधाओं के कारण गाँव के युवकों का शहरों की ओर पलायन हो रहा है। गाँव में छूटे अपने संबंधियों से उनके संबंध समाप्त होते जा रहे हैं। भारतीय गाँव अब आत्मनिर्भर इकाई नहीं रह गए हैं। सुई से लेकर हवाई जहाज़ का निर्माण मशीनों पर आधारित होता है। गाँव के शिल्पकार, कुम्हार, कलाकार आदि जीविका विहीन हो गए। साथ ही आधुनिक तकनीक से कृषि का फायदा धनी वर्ग के किसानों को ही होता है। गरीब किसानों के लिए उन्हें प्राप्त करना असंभव है। इस कारण गाँव में भी धन के असमान वितरण की स्थिति उत्पन्न हो गई है। तथापि जब हम भारतीय गाँव में आधुनिक तकनीक की असुविधाओं और दोषों का आकलन करते हैं तो यह दृष्टिगत होता है कि इसके माध्यम से भारतीय गाँव की स्थिति में सुधार आया है। भारतीय गाँव को सशक्त आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक आधारभूमि और नवीन आयाम प्रदान करने में निश्चित रूप से आधुनिक तकनीक का महान योगदान है। आज गाँव वासियों का जीवन नए लक्ष्यों और नई आशाओं से भरा हुआ है। इसका मुख्य कारण यह है कि वे शिक्षित हैं। शिक्षा की वजह से ही आज किसान नई और विकसित प्रणालियों का प्रयोग कृषि और अन्य उद्योग धंधों में कर रहे हैं। भारत की अधिकांश जनता गाँव में रहती है। आधुनिक तकनीक के कारण गाँव की स्थिति में सुधार आया है और उसके कारण गाँव वासियों का जीवन रूपांतरित हो गया है। निसंदेह आज के किसान का जीवन स्तर सत्रहवीं अठारहवीं सदी के किसान से अच्छा है। यह सब आधुनिक तकनीक का ही परिणाम है। धन्यवाद।